Welcome Rajesh ji. आज ये हमारा पॉडकास्ट जो है इसमें आज हमारे जो गेस्ट है, पहली बार ऐसा है कि कोई मल्टी सिटी काम करने वाले हमारे पास आए हुए। आपका इतना एस्टेब्लिश बिजनेस है आज बड़ौदा में, आज आप पूना में आपका बिजनेस फैला रहे। Welcome welcome to our podcast.
Sir thank you, आपने अपॉर्चुनिटी दी बुलाने की, thank you very much.
Rajesh ji, मुझे ये जानने में बहुत एक्चुअली क्यूरियोसिटी है कि आपका करियर शुरुआत कहाँ से हुआ? ये करियर की शुरुआत एज अ real estate में आने के पहले थोड़े शॉर्ट में आप बताइए कि पहले क्या करते थे और real estate में क्यों आए आप?
सर मैंने 1999 में ट्रैवल्स का बिजनेस स्टार्ट किया, जो 2004 में लॉस में वाइंड अप कर दिया। उसके बाद मेरा एक दोस्त मुझे रिलायंस में लेके गया कॉरपोरेट में। उसके बाद मैंने आईएनजी वेश्या में इंश्योरेंस कंपनी में काम किया, पॉलिसीज़ बेची। फिर वापस रिलायंस में गया कॉरपोरेट में। और उसके बाद 2011 में एक दोस्त के थ्रू मुझे ये अपॉर्चुनिटी मिली कि ये बिज़नेस तेरे काम का है, तो इसमें तू मेरे साथ आ जा। तो 2011 से मैंने ये बिज़नेस स्टार्ट किया।
और ये सब स्टार्ट बड़ौदा में ही हुआ?
सब बड़ौदा में ही हुआ, बड़ौदा में।
ओके, तो एक्चुअली फर्स्ट डील कौन सी थी आपकी जो आपको एक कॉर्पोरेट में याद है कि आपने फर्स्ट डील कौन सी की थी?
सर कॉर्पोरेट स्टार्टिंग में तो मैं पेपर ऐड के थ्रू काम करता था, पेपर में ऐड देता था, भाई ये प्रॉपर्टी बेचनी है, ये मकान किराए पे देना है। कैरियर वहाँ से स्टार्ट किया था पेपर ऐड के थ्रू, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छे लोग मिले, इन्वेस्टर्स मिले, जो आज भी मेरे साथ हैं, जिनके थ्रू मुझे अभी भी बिजनेस मिल रहा है, जो मुझे बड़ौदा कभी भी कुछ काम होता है बुलाते हैं और मैं तुरंत चला जाता हूँ।
ओके,
विद इन डे और टू डे में वहाँ उनको पहुँच जाता हूँ। मतलब ऐसा नहीं कि मैं उनको बोलता हूँ कि मैं आऊँगा, पर मैं तुरंत चला जाता हूँ। तो वो एक ट्रस्ट बिल्ड किया है मैंने वहाँ पे, तो वो मुझे अभी बड़ौदा काम दे रहा है अभी भी। तो मेरा अभी डबल इनकम हो गया है, एक पूना से भी हो गया है और एक वहाँ बड़ौदा से भी हो गया है।
एक बड़ौदा से, क्या बात है।
और बड़ौदा मुझे रेगुलर इनकम दे रहा है, तो मैं बड़ौदा रेगुलर विजिट करता हूँ।
<laughs>
महीने में दस पंद्रह दिन तो मैं बड़ौदा जाता ही जाता हूँ।
सही है। तो फर्स्ट डील याद है आपको कि कॉर्पोरेट में जब आपने आपने स्टार्ट किया तो कॉर्पोरेट में फर्स्ट डील कौन सी थी और वो क्या थी डील, यानी वो डील में क्या सीखने मिला आपको नया?
सर फर्स्ट डील थी, एक कंपनी थी एनरकॉन इंडिया, जिनको मैं रिलायंस के डेटा कार्ड बेचता था।
ओके।
तो उनको जब मालूम पड़ा, जो उसका मैनेजर था, कि मैं real estate में आया हूँ, तो उसने मुझे बुलाया कि ये फोर्थ फ्लोर पे एक प्रॉपर्टी खाली पड़ी है और इस बंदे की प्रॉपर्टी है। सब डिटेल्स उसने दी, देने वाले की और लेने वाले की। लेना उनको ही था रेंट पे।
ओके,
हमने सामने एक इन्वेस्टर खड़ा किया, एनआरआई पार्टी खड़ी की, जिसने वो प्रॉपर्टी ली। हम उसमें हम दो पार्टनर थे, पर एक थर्ड पर्सन हमारे साथ इन्वॉल्व था। वो डील हमने कंप्लीट की, बट उसमें एक चीज़ ऐसे सीखने मिली कि इसमें मार्जिन का भी कुछ होता है, जो हमको तब तक नहीं पता था। तीन चार गाला गाला गाला।
गाला गाला बोलते हैं इसको। <laughs>
वो बंदे ने डील की, हमारे साथ था, हमको कुछ नहीं बताया, रेट वेट सब फिक्स हो गया।
अच्छा,
एक अच्छा अमाउंट वो लेके चला गया, करीबन पंद्रह से बीस, वो दे के चला गया।
अरे वाह।
तो बाद में मालूम पड़ा कि ये गाला है और वो गाले में से उसने हमको ब्रोकरेज दिया एक एक टका,
अच्छा, आपको एक एक टक्का मिला और वो, और मेन काम किसने किया था?
वो पूरा गाला उठा के ले गया। मेन हम लोगों ने किया था, मैं था उसमें मेन तो, क्योंकि कंपनी वाला मेरे को जानता था, कंपनी वाले को भी उसमें सेट करना सब मैंने किया था, पर मेन गाला वो ले गया और हमको एक एक परसेंट दे के छोड़ दिया, भाई तुमको तुम्हारा मिल गया ना, बहुत हो गया।
ओके। <laughs>
तो वो एक चीज़ सीखने मिली। बट आज तक मैंने कभी वो काम नहीं किया है, क्योंकि वो इतना ईजी भी नहीं है और वो पैसा फलता भी नहीं है। तो आज तक मेरे करियर में मैंने वो गाले वाला काम नहीं किया है, जो है ट्रांसपेरेंट ओपन काम
सही बात है। पर ये एक नई चीज थी जो सीखने मिली आपके पहले डील में ही,
सीखने मिली। मतलब जो जिसमें काफ़ी ब्रोकर्स बहुत जल्दी करोड़पति बनना चाहते हैं, भाई गाला रख के भाई हम लोग एक ही डील में सब कुछ कमा लें, पर वो इतना ईजी नहीं है, फलता भी नहीं है और पोल भी खुल जाता है अब तो।
और वो फलता भी नहीं है। सही बात है। मुझे एक जानना है, ये दस साल का आपका जो करियर है, ये करियर में आपका जर्नी कैसा रहा, क्या लग रहा है आपको ये दस साल में आपने क्या-क्या बनाया और ये कैसा, ये ये इंडस्ट्री कैसा है, ये इंडस्ट्री के बारे में आपका खुद का फीलिंग क्या है कि ये इंडस्ट्री में क्या-क्या हो सकता है?
सर ये इंडस्ट्री अगर आप देखने जाएँ तो रिलेशन मेंटेन करने वाला बिजनेस है, जिसमें आपको रेगुलर काम मिलेगा। आपने अगर रिलेशन मेंटेन किए, अपना ईगो साइड पर रख दिया, भले गलती है, ठीक है आप सही हो, तो आप इसमें हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो। बट अगर आप ईगो पे आ गए, नहीं भाई मैं सही हूँ, तो ये बिज़नेस आपको नहीं आगे पाएगा। मैंने आज तक जो भी बिज़नेस किया है, रिलेशन रखे हैं, ईगो साइड पे रख के किया है, जिसकी वजह से मैं आज सक्सेस हूँ। और ये एक बिज़नेस ऐसा है जिसमें ज़ीरो इन्वेस्टमेंट, मैंने आज तक कोई इंस्टाग्राम, फेसबुक, सिर्फ पेपर एड के सिवाय, वो भी स्टार्टिंग में, मैं कहीं पे भी आपको नहीं दिखाऊंगा। मैं सिंगल मैन आर्मी हूँ, मेरा ना स्टाफ है ना कोई है, मैं अकेला ही काम करता हूँ और मैं सक्सेस हूँ। क्योंकि अगर आप किसी को लेके आते हैं इसमें तो छः महीने एक साल में तो वो भी सीख लेगा, कॉन्टैक्ट्स आपके ले लेगा, तो वो थोड़ा बहुत तो उसमें से कॉन्टैक्ट्स में भी जाएंगे कि सर मैं आपको ये करके दूंगा, ये करके दूंगा।
बराबर है।
तो वो मैंने आज तक नहीं किया। मैं सिंगल मैन आर्मी आज की तारीख में भी काम कर रहा हूँ और मैं बहुत खुश हूँ।
आप, आप आपके बारे में एक बड़ी चर्चा वाली बात भी है बड़ौदा में कि आपने दस साल में बहुत बड़ा ये बनाया, एम्पायर बनाया, बाद में बहुत सारे आपके कार्स भी, भी फेमस है उधर। ये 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 जर्नी क्या है एग्जैक्टली?
सर शौक है गाड़ी बदलने का, तो 2012 में पहली गाड़ी ली थी, उसके बाद हर डेढ़ दो साल में गाड़ी बदलते गया। ये ग्यारह बारह साल में मैंने आठ गाड़ियाँ बदली हैं।
क्या बात है। और ये real estate में पॉसिबल है करना आपको?
ये real estate में पॉसिबल है। जब मेरी फर्स्ट गाड़ी मैंने ली थी ब्रायो होंडा की, तो कहीं से एटी थाउजेंड कमीशन आई थी, तो सीधा जाके डाउन पेमेंट भर दी और गाड़ी उठा ली थी। अभी मेरी लास्ट गाड़ी जो मैंने उठाई, पाँच से अब मैं पच्चीस पे पहुंच गया हूँ।
क्या बात है।
हेक्टर अभी ये नवरात्रि 2023 में हेक्टर ली मैंने, हेक्टर प्लस।
ओके,
तो उसके बीच में मैंने और छः गाड़ियाँ बदली मतलब। तो ये इसी में पॉसिबल है, पैसा आएगा तो इसी में आएगा और एक साथ आएगा मतलब।
सही बात है। आपकी कोई ऐसी मेमोरेबल डील जो आपने महाराष्ट्र में की है जहाँ पे कुछ नहीं क्या बहुत अलग लेवल पे स्टडी करके कुछ करना पड़ा, जैसे महाराष्ट्र में आने के बाद में जब आपने स्टार्ट किया, ऐसे कोई डील याद आ रही है आपको?
सर महाराष्ट्र में आने के बाद मैंने एयरटेल के साथ बहुत काम किया, उनको स्टोर्स दिए ऑल ओवर महाराष्ट्र। पूना में भी काफ़ी स्टोर्स दिए मैंने उनको। एक डील मैंने अभी रिसेंटली चार पाँच महीने पहले कोल्हापुर में की, जिसमें एक टेनेंट बैठा हुआ था, एक ब्रांड का था, मोबाइल ब्रांड का, और वहाँ पर हमको दूसरा मोबाइल ब्रांड सेट करना था।
ओके। ओके।
और वो जो दूसरा वाला मोबाइल ब्रांड था वो बोले मुझे यही शॉप चाहिए। हमने दो तीन दिन सर्वे करने के बाद ओनर का पता लगाया, ओनर के साथ बैठ के डील की, जो प्राइस उसने बोला एक्स वाई जेड डन। उसको प्राइवेट नाम से चेक दिया, पर्सनल नाम से चेक दिया उसको। तो उसने पूछा आपको क्या करना है यहाँ पे, हमने बोला हम लोगों ने सिर्फ इन्वेस्टमेंट के हिसाब से एक पार्टी को प्रॉपर्टी लेके दे रहे हैं। बट पोल तब खुला जब सेल डीड का टाइम आया पूरा। वो हमने एक ट्रिकी डील की जो एक दो महीना ज़्यादा लगा, लेकिन वो हो गई, सब कुछ क्लियर हो गया।
क्या बात है। तो इसमें इसमें एक्चुअली अगर देखेंगे ना तो होम स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है कि जगह पे एक as as a real estate agent जब इतने ट्रिकी डील्स होती है या फिर ऐसी रिक्वायरमेंट होती है कि अपने को ये ही चाहिए और ये ही लोकेशन चाहिए, तो उतना भी इजी नहीं है कि सामने वाले को तुम आप अप्रोच करेंगे और वो इजीली दे देगा, तो उसमें हाँ।
मैं दो बार कोल्हापुर गया था। जैसे मैं एयरटेल का काम करता हूँ तो एयरटेल स्टोर से वहाँ एक बंदे को उठाया था, उसके साथ पूरा सर्वे किया था, दो दिन पता किया था कि ये किसकी शॉप है, उसने हेल्प किया था। ऐसे करके वो ट्रिक मैंने पूरी डील क्लोज़ की थी।
क्या बात। एक्चुअली ये आपका जो पूरा सफ़र रहा इतने सालों का, कोई प्रॉब्लम कभी आपने फेस की है कि real estate में आने के बाद में कि ऐसा क्या स्टैग्नेंट हो गया बिजनेस और फिर थोड़ा सा मॉरल भी डगमगा गया, अरे क्या कर रहे हैं, कैसा कर रहे हैं, ऐसा कुछ आपका?
मैं बताता हूँ, मैं real estate में जब आया था तो मुझे दो तीन लोग मिले थे जो काफ़ी टाइम से थे और अभी सक्सेस थे। तो उन्होंने बोला था कि ये बिज़नेस में हिम्मत नहीं हारना कभी, क्योंकि आने से पहले उन्होंने मुझे ये बोला था कि अगर आपके पास एक साल तक घर से खाने का पैसा है तो आप ये बिज़नेस में आओ, नहीं तो ये बिज़नेस आपके काम का नहीं है। और काम हो नहीं रहा है या हो रहा है उसका टेंशन नहीं लो, काम करते रहो तो सक्सेस मिलेगी। एक बार ऐसा हुआ कि मेरी तीन डील फाइनल हो गई थी और विद इन तीन मंथ के अंदर तीनों की सेल डीड थी।
अच्छा।
और करीबन मेरा उसमें दस बारह लाख रुपए कमीशन बन रहा था। वो ये 2015-16 की बात कर रहा हूँ।
ओके।
तो आई वॉज़ हैप्पी कि तीन डील क्लोज की और तीनों बड़ी थी और डील में दोनों साइड मैं ही था, ऑपोजिट में कोई ब्रोकर नहीं था, सब मेरा ही था पैसा और सब रेफरेंस में डील थी अंदर अंदर।
अच्छा। ओके।
बट सर आप उसको कहिए कि लक ख़राब था कि टाइम ख़राब था, ग्रह ख़राब थे, वो तीनों डील कैंसिल हुई।
अच्छा।
वो तीनों डील कैंसिल हुई और तीनों डील में कोई किसी का कोई कसूर नहीं, सब जेन्युइनली। किसी में पेपर्स का प्रॉब्लम था, किसी में कोई फैमिली का प्रॉब्लम था, मतलब तीनों डील्स में कुछ ना कुछ था जो आ, सही था। मतलब अब किसी को ब्लेम नहीं कर सकते, ना सेलर को ना बायर को।
हम्म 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 हम्म। यानी एंड तक आते आते समझ में आया कि इधर तो कुछ प्रॉब्लम आ रहा है।
तीन महीने बाद जब वो सेल डीड का टाइम है तब मतलब ऐसे प्रॉब्लम्स है कि वो तीनों डील कैंसिल हो गई। तो मैं तो थोड़ा मोरल डाउन हो गया, भाई ये क्या हुआ, तो भी हिम्मत नहीं आ रही। उसके बाद तीन महीने और काम किया तो टोटल छः महीने तक कोई डील नहीं हुई थी।
अच्छा।
ये तीन डील हुई थी, इसका तीन महीने बाद पैसे आने वाला था, वो गया। उसके बाद तीन महीने तक और डील कोई नहीं हुई। बट उसके बाद भगवान ने ऐसी कृपा की कि आठ दस डील एक डेढ़ महीने के अंदर हो गई और वो पता नहीं कैसे हुई भाई, ये हो गया, ये हो गया। तो पेशेंस, सब्र सबसे बड़ी बात है इसमें।
क्या बात है। एक एक नए रियल एस्टेट एजेंट ने अगर ऐसी जर्नी में ये सफ़र देखा कि वह डील्स नहीं हो रही है तो इमीडिएटली वो नेगेटिव हो जाता है, यार करूँ ना करूँ।
नेगेटिव, हाँ
अपने अपने इंडस्ट्री में लगभग आपने देखा रहेगा कि 80 परसेंट ऐसा ऐसे लोग हैं कि जो इंडस्ट्री में आते हैं और कुछ सालों में निकल भी जाते हैं, हमेशा आते रहते हैं, हमेशा जाते भी रहते हैं। कुछ एक बीस टक्का लोग ही है कि जो है जो हमेशा से काम कर रहे, टिके रहे, अगर डाउन भी जाता है तभी रहते हैं, अगर ऊपर बहुत ज़्यादा भी मिल गया तभी रहते हैं। कोविड के वक्त बहुत सारे ऐसे लोग आए और कोविड के वक्त बहुत सारे लोग ऐसे चले गए। आपका स्पेशल उनके लिए क्या बोलना है कि क्या करना चाहिए ऐसे लोगों ने?
सर, मैं पूना आया कोविड के एक महीना पहले, थर्टी फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी, और दो महीने बाद कोविड आया। तो मैंने दो साल तो बैठ के घर पे ही था क्योंकि कोविड था। मैं भी पूना में आया तो कोविड मेरे साथ ही आया था। अब मुझे अगर मालूम होता कि कोविड आने वाला है तो मैं आता ही नहीं।
ओके।
तो मैं आया तो कोविड आया, तो मैं दो साल तो रहा, बट उसके बाद भी मैंने हिम्मत नहीं हारी। मेरा घर बड़ौदा से चल रहा था, मेरा रेगुलर इनकम वहाँ से धंधा हो रहा था। उसके बाद भी मैंने घर वालों ने बोला कि अपन वापस बड़ौदा शिफ्ट होते हैं। मैंने बोला नहीं, रहना है तो पूना में, क्योंकि पूना में एक प्लस पॉइंट क्या है सर कि बड़ौदा मार्केट बहुत छोटा है, सिटी छोटा है, पूना मेट्रो सिटी है, यहाँ पे टिकट साइज़ बहुत बड़ा है, हमारे वहाँ इतना बड़ा टिकट साइज़ नहीं है।
हम लोग दो पाँच करोड़ की प्रॉपर्टी में खेलते हैं। यहाँ पे लोग पचास सौ करोड़ की प्रॉपर्टी में तो ऐसे ही खेलते हैं, जो मतलब लैंड डील करते हैं या कॉमर्शियल डील्स करते हैं वो लोग। फ्लैट्स की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि फ्लैट्स में नहीं बेचता हूँ, मुझे उसमें पता नहीं क्यों सक्सेस नहीं मिलता है। तो रेसिडेंशियल में तो मैं काम करता ही नहीं हूँ। तो उसकी वजह से मैं पूना में हूँ कि आज नहीं तो कल मेरा एक भी कोई क्लिक हुआ बड़ा प्रोजेक्ट तो मुझे पूरे तीन चार साल का पैसा एक साथ दे जाएगा।
सही बात है।
तो पूना में ये प्लस पॉइंट है। प्लस आपके यहाँ सिटी में के जो कमीशन का टिकट साइज़ है वो एक टू परसेंट पे है, जो रेगुलर बेस पे हो गया है। थोड़ा बहुत सब निगोशिएट मार्केट स्टैंडर्ड हो गया है।
मार्केट स्टैंडर्ड बन गया अभी।
हमारे वहाँ वन सी आर के ऊपर वन परसेंट है, बट वो वन परसेंट में भी पहले बार्गेनिंग कर लेते हैं, भाई कितना लेगा, आधा लेगा कि पौना लेगा।
अच्छा।
वहाँ पे वो एक बहुत है। दूसरा आपके यहाँ एक प्लस पॉइंट क्या है कि अगर आप रेसिडेंशियल बेचते हो तो रजिस्ट्री आपकी एक डेढ़ महीने में हो जाती है, फोर्टी फाइव टू सिक्सटी डेज़ में आपको ब्रोक बिल्डर कमीशन दे देता है। हमारे वहाँ करीबन डेढ़ दो साल वेट करना पड़ता है जब तक वो प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं होगा, उसके बाद उसकी रजिस्ट्री होती है।
ओके।
तो ये बहुत फ़र्क है यहाँ के स्ट्रक्चर में कमीशन की और वहाँ के स्ट्रक्चर में।
ओके।
तो यहाँ पे अगर कोई रेसिडेंशियल भी करता है आके तो उसका पैसा तुरंत रोटेट होगा, उसको डेढ़ दो साल तक वेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा है पूना में कहो या मेट्रो सिटीज़ में कहो।
ओके। स्मॉल सिटीज़ में जब स्मॉल सिटीज़ बोलने से यानी जनरली ये भी देखा गया है कि स्मॉल सिटीज़ में अपॉर्चुनिटी भी बहुत कम है।
हाँ, और अभी
कि एक लिमिटेड अपॉर्चुनिटी गांव में यानी आसपास में सब लोग आपको पहचानते हैं तो उसके पास ऑप्शंस भी बहुत सारे रहते हैं।
ऑप्शंस भी बहुत हैं, ब्रोकर्स भी बहुत हैं।
हाँ।
ये पूना इतना बड़ा सिटी है कि हर कोई एक एरिया में काम नहीं कर सकता है, सब अलग अलग एरिया में काम कर, वाटर हाँ, लैंड ही कर रहा है, लैंड ही कर रहा है।
और सबका फोर्टे भी अलग है, कोई रेसिडेंशियल कर रहा है तो रेसिडेंशियल ही कर रहा है, कोई लैंड कर रहा है तो लैंड ही कर रहा है। तो ये सब चीज़ें वहाँ पे सब मिक्स है लगभग मेरे ख्याल से एक एक बंदा वो सारे एक्टिविटी करेगा।
वहाँ पे सर आप वहाँ पे साउथ से नॉर्थ जाओ या ईस्ट से वेस्ट जाओ, पंद्रह किलोमीटर के अंदर आपका सिटी ख़त्म।
ओके।
यहाँ ये नहीं है। यहाँ अगर मैं सुबह विमान नगर से घर से निकलता हूँ तो मुझे कम से कम बारह से पंद्रह किलोमीटर तो ऐसे ही ड्राइव करना है, उसके बाद मुझे अपने डेस्टिनेशन पे जाना है।
सही बात है।
वहाँ पर वो नहीं है। वहाँ से अगर आप एक जगह से निकले तो पंद्रह किलोमीटर के अंदर आपका पूरा सिटी ख़त्म हो गया, मतलब इस एंड से उस एंड तक गए।
सिटी खत्म हो गए। <laughs>
यहाँ पे वो नहीं है, तो वो बहुत फ़र्क है।
सही बात है।
पूना अगर मैं दस साल पहले आया होता ना तो मैं आज कहीं और होता, बट मैं गलत टाइम पे आया, पर जो भगवान को मंजूर। I am happy,
नहीं अभी इसके बाद में आप वंडर्स करेंगे ना, पर इसके बाद में है अपॉर्चुनिटी आपके पास करने के लिए।
मैं I am happy.
हाँ।
मैं पूना में आके बहुत खुश हूँ। बड़ौदा जाता हूँ, काम करके तुरंत रात को ट्रेन पकड़ के यहाँ गाड़ी लेके वापस आ जाता हूँ।
क्या बात।
बाकी वहाँ रहने का मन नहीं करता, मज़ा यहीं रहने का आता है।
सही बात है। मुझे एक जानना है कि कोई ऐसा नेगोशिएशन में कुछ डिफरेंस आता है क्या? यानी आज तो नेगोशिएशन के आपने इतने सारे डील्स किए, कमर्शियल्स में आप ज़्यादातर करते हैं, पर बहुत सारे क्लाइंट्स ऐसे होते हैं कि जो एक्सपेक्ट करते कि नहीं मेरे प्रॉपर्टी का रेट इतना मिलना चाहिए, उतना मिलना चाहिए, पर एक्चुअली ग्राउंड लेवल पे देखेंगे तो कुछ सिनेरियो अलग ही रहता है, यानी सिचुएशन अलग रहता है। लेने वाला भी सोचता है कि अरे नहीं इतना है नहीं। ऐसे कंडीशन में जब आपको क्लाइंट्स मिलते हैं कि जो बेचने वाला बोल रहा है ज़्यादा चाहिए, लेने वाला बोलता है कि कम में मिलेगा, ऐसे सिचुएशन आप कैसे हैंडल करते हैं, उनके नेगोशिएशंस आप कैसे हैंडल करते हैं?
सर रिसेंटली मेरी एक डील चल रही है, बड़ौदा में चल रही है, जिसमें सामने वाले ने एक इंडिविजुअल बिल्डिंग बनाई थी, ग्राउंड प्लस थ्री फ्लोर्स, जिसका वो सेवन सी आर कोट कर रहा था।
ओके।
उसके बाद वो आया सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फाइव पे, एक साल के बाद वो सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फाइव पे आया, क्योंकि
वो एक साल में भी बहुत सारे सीपीस के साथ में कनेक्ट में रहेगा ना, यानी ऐसा ऐसा सिचुएशन था कुछ?
हाँ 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 था। तो दूसरे मतलब लोगों के साथ वो कनेक्ट था कनेक्ट था कनेक्ट था। तो मैं भी उसके साथ कनेक्ट था, मेरे पास एक कस्टमर बायर रेडी था। तो रिसेंटली दस दिन पहले मैंने क्या किया, जो बेचने वाला था उसके साथ मैं बैठ गया, मैंने बोला पेपर पेन ले ले भाई, ये तेरी प्रॉपर्टी है, ये तेरा ग्राउंड फ्लोर है, X Y Z square foot है, इसका मार्केट रेट क्या है वो हम लोगों ने लिखा, उसका मल्टीप्लाई करके लिखा हुआ, ground floor, first floor, second floor का रेट लिखा। ऐसे करके उसका प्राइस आया फाइव एटी वन, सीधा सात सवा छः से सीधा फाइव एटी वन।
ओके।
मैंने उसको एक ही बात बोली कि तेरे को चाहिए तो ये मैं फाइव फिफ्टी वन पे क्लोज करके दे सकता हूँ, मेरी पार्टी ले लेगी।
ओके।
फिर वही पेपर मैं मेरी पार्टी के पास लेके गया, मैंने बोला देख भाई ये जो मार्केट रेट है एक्चुअली ये रेट के हिसाब से हमने पेपर बनाया है, उसके हिसाब से ये फाइव एटी वन जेन्युइन है, जो वो छः सवा छः मांग रहा है वो जेन्युइन है, तो ये मैं तेरे को फाइव फिफ्टी वन में क्लोज करके देता हूँ। मैं उसको थोड़ा समझा के आया हूँ, तो वो अभी डील चल रही है, दो चार दिन में कंप्लीट हो जाएगी। तो ऐसे करके मैंने दोनों को कनेक्ट किया, उसके बाद दो मीटिंग्स करवाई हैं, तो वो चल रहा है मतलब। तो से, सेलर को भी मैं नीचे लेके आया और बायर को भी थोड़ा मैंने ऊपर लेके गया, भाई देख भाई ये रेट उसका जेन्युइन है।
ऊपर लेके गए। यानी मेनली इसमें एक एक जो चीज़ ज़्यादातर बहुत सारे ब्रोकर मिस कर जाते हैं कि जहाँ पे आपको एजुकेट करना बहुत ज़रूरी है आपके सेलर को कि मार्केट रेट ये चल रहा है और तुम आप ज़्यादा मांग रहे हैं, तो मार्केट की स्टडी रहना बहुत ज़रूरी है कि इसमें, और उन, उनको वो क्लियरिटी आना बहुत ज़रूरी है सब चीज़ों के बारे में।
हाँ रेट, हाँ भाई ये रेट है जो सही है, क्योंकि बेचने वाले को भी फिर वो नहीं लगना चाहिए कि मुझे नुकसान किया और ख़रीदने वाले को भी नहीं मैंने महंगी प्रॉपर्टी खरीदी।
सही बात है।
तो ये एक रेट का मार्केट का होना ज़रूरी है, मतलब कि स्टडी ज़रूरी है, मतलब कि
ये तो हो गया। और ये दोनों जो बायर और सेलर है, इसमें आप कोऑर्डिनेशन कैसे करवाते हो? क्योंकि बेचने वाला भी वो लेवल का है, लेने वाला भी वो लेवल का है, इनके बीच में जो क्लैशेस होते हैं इसको कैसा मैनेज करना चाहिए?
सब बड़ौदा में मैं टोटली जो बिज़नेस करता हूँ मैं वो रिलेशन में करता हूँ, तो मैं क्लैशेस के चांसेस आने नहीं देता हूँ।
मतलब आज तक भगवान की दया से कभी हुआ नहीं है और रिलेशन में ही, और मैं आमने सामने ही बिठा देता हूँ।
ओके।
मेरा कोई भी होता है ना बायर या परचेज सेलर, मैं डायरेक्ट नंबर देता हूँ तो बात कर ले भाई। तो वो क्या थोड़ा इजी भी हो जाता है कि इसका बीच में कुछ मार्जिन नहीं है, ट्रांसपेरेंसी है।
हाँ ट्रांसपेरेंसी है।
आप दोनों बात कर लो, आपका अगर मैच हो जाता है तो ठीक है, नहीं होता है तो फिर बीच में मैं अपना हाथ पैर मारूंगा आप लोगों को दोनों को कनेक्ट करने के लिए।
पर बहुत बार ऐसे भी होता होगा कि आ, किसी का ईगो ये हुआ किसी को नहीं ये करना है वही करना है। ऐसे सिचुएशन जब आते तो कुछ करना इसमें इस चैनल पार्टनर का या ब्रोकर का क्या एक धर्म है कि ये दोनों को कैसे संभाले? क्या लग रहा है आपको इसमें?
मैं समझा नहीं
यानी आज अगर कोई बेचने वाला है कि वो बेच रहा है तो उसके पास वो वैल्यू का पैसा भी है प्रॉपर्टी है लेने वाला है मांग रहा है तो वो भी वो उतना पैसा दे सकता है।
प्रॉपर्टी, हाँ, वैल्यू प्रॉपर्टी है,
पर दोनों के बीच में आता है तो क्या ईगो?
ईगो।
वो ऐसे सिचुएशंस कभी आते हैं आपके केस में कभी आए या फिर वैसे टैकल किए आपने कभी?
सर इसको तो सर वो जैसा इंसान है उसके हिसाब से टैकल करना है, जैसा इंसान है तो उसके हिसाब से टैकल करना है। मतलब ऐसा कभी हुआ नहीं है, बट ये होता है। लेकिन जितना हो सके पहले दोनों को नहीं मिलाने का, दोनों को थोड़ा आगे लेके आने का रेट के, उसके बाद मीटिंग करवाने की।
आखिरी आखिरी में।
आखिरी आखिरी में पहले ही मीटिंग करा दी तो शायद दूसरी मीटिंग फिर होगी भी नहीं कि इतना महंगा बोल रहा है भाई मेरे बजट में नहीं है।
ओके।
बट वो दोनों को ऐसे कर करके मैंने ये ऐसे ही किया डील, वो सिक्स ट्वेंटी फाइव से उसको ला के फिर दोनों की मीटिंग करो
हाँ क्योंकि पहले दिन अगर ये सात करोड़ को बैठता था हाँ और ये अगर साढ़े पाँच पे बैठता था तो डेढ़ डेढ़ करोड़ के बीच में डिफरेंस फिर नहीं क्या ये बोलता मेरे को नहीं बेचना है वो बोलता मेरे को नहीं खरीदने का।
<coughs> बैठ रहा तो कोई नहीं, डिफरेंस आने वाला ही नहीं, आने वाला ही नहीं था। सर ये डील मेरी कम से कम चल रही है छः सात महीने से और मैंने अभी तक उसको संभाल के रखा है और ये मैं हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव करके छोड़ूंगा, क्योंकि आज छः सात महीने से मैं दोनों के पीछे लगा हुआ हूँ। तो जो बिल्डर है वो तो बोल रहा है कि मैं करूँगा तो तेरे थ्रू ही करूँगा क्योंकि तूने इसमें बहुत मेहनत की है। और जो मेरा बायर है वो पहले सोच रहा था सोच रहा था, बट लास्ट दस दिन से वो भी डिस्परेटली मतलब लेने के मूड में है कि मेरे को लेना है। आज भी कॉल आया था कि तू आज शाम तक आ जा तो अपन फाइनल कर देते हैं, कल अच्छा दिन है, पूनम है कल। मैंने बोला कल दोपहर तक मैं पहुंचूंगा, तो बोले कल आ सीधा मेरे को मिल तो अपन इसका कंक्लूजन लाते हैं। मैं ठीक है, बट मैं छः महीने तक दोनों को संभाल के बैठा, छः सात महीने तक छोड़ छोड़ नहीं दिया।
क्या बात।
दोनों को रेगुलर फ़ोन करता था, दोनों को मिलता था, वहाँ जाता था, भाई क्या है, ऐसे करके मैंने वो डील को छः महीने अलाइव रखा है। तब जाके अभी वो पिछले पंद्रह दिन से थोड़ी हॉट हुई और वो कंक्लूजन पे आई है।
आपने आज तक का जैसा आपने बताया कि कोई मार्केटिंग प्लेटफॉर्म आपने यूज़ नहीं किया कभी मैजिक ब्रिक नाइनटीन पूरा जो भी हुआ आज तक आपका नेटवर्किंग और कम्युनिकेशन ये सब चीज़ रिलेशन पे हुआ।
कोई नहीं, कुछ ना कुछ रिलेशन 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 है।
तो आपको आपकी लोकल एसोसिएशन जो है बड़ौदा की तो उसके अंदर आप बिजनेस करते होगे?
हाँ हाँ, उसमें करता हूँ मैं।
हाँ तो वो क्या एक्सपीरियंस है जब आप ब्रोकर टू ब्रोकर बिजनेस करते हैं? और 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 ये बाकी भी नेटवर्किंग के जो प्लेटफॉर्म्स है इसमें से भी आपको मेनली जो नए आने वाले ब्रोकर्स है उनको क्या बोल सकते हैं आप कि यार नेटवर्किंग करना कितना इंपॉर्टेंट है और क्यों करना चाहिए नेटवर्किंग?
सब बड़ौदा में बड़ौदा में V R A Vadodara realtor association का भी मेंबर हूँ, प्रॉप का भी हूँ अभी।
हाँ।
तो अभी मेरे पास जो लीड्स आती है, मतलब किसी को अगर प्लॉट चाहिए या किसी को मकान चाहिए या किसी को शॉप चाहिए, तो अगर मैं यहाँ पे बैठा हूँ और मुझे मालूम है कि मेरा ये मेंबर बड़ौदा में बैठ के ये काम कर सकता है इस एरिया का, तो मैं वो लीड पास ऑन कर देता हूँ। और अगर मुझे लगता है कि मैं कर सकता हूँ जाके, तो फिर मैं खुद जाके करता हूँ।
ओके।
तो वो एक है मेरा वहाँ पे, मतलब भाई कोई मकान बेचता है तो उसको वो मकान की लीड पास कर देता हूँ, वो उसकी साइड से ब्रोकरेज ले लेता है, वो मेरे को मेरी साइड से ब्रोकरेज मिल जाती है।
पर इसकी इसकी ज़रूरत है आज करने की।
और
आज अगर कोई इंडिविजुअल काम कर रहा है और उसके पास ये सब सोर्सेस नहीं है या फाइनेंस का सोर्स नहीं है, तो आपने जब real estate चालू किया था तो आप कितना फाइनेंस लेके आए थे मार्केट में?
नहीं, ये सर रिलेशन सर कुछ भी नहीं, मैं तो खाली था था, मेरे पास कुछ भी नहीं था।
ओके।
जो मेरा पार्टनर था उसकी ऑफिस थी, वो भी रेंट पे थी, मैं उसके साथ बैठता था। मैं तो कुछ लेके ही नहीं आया, मैंने तो सब कुछ यहीं पे बनाया है, मैं कुछ नहीं लेके आया था। और रिलेशन मैं आपको बताऊंगा सर, रिलेशन क्या मैटर करता है। जब मैं पेपर ऐड देता था 2011-12 में बात करता हूँ, तब मेरे को एक क्लाइंट मिला था जिसको मैंने आज तक संभाल के रखा है।
2011 से अभी तक।
ट्वेल्थ से, हाँ, अभी तक ग्यारह बारह साल से मेरे साथ वो टच में था।
ओके।
मैंने उसके साथ फर्स्ट ट्रांजेक्शन किया 22 में, उसको एक प्रॉपर्टी बेची, दस साल बाद।
अच्छा, ये दस साल बाद इतने दिन तक आपको उसको,
रिलेशन मेंटेन करके रखा उसको।
क्या बात है।
2020 में मैंने एक प्रॉपर्टी लेके दी जो एनपीए हो रही थी, वो लेके दी, जिसमें उसको अगर वो बेच रहा है अभी तो अच्छा खासा पैसा मिल रहा है ट्रस्ट पे। मैंने उसमें उससे ब्रोकरेज भी बहुत कम ली, भाई मैं ले ही नहीं रहा था, तो भी उसने मुझे ब्रोकरेज दी कि नहीं तेरा हक है तू ले, इतना जेन्युइन। वो पार्टी ने सर, वो बंदे ने मुझे 2007 में एक कंपनी की लीड दी, प्लासर इंडिया, जो रेलवे ट्रैक्स के इंजन इंजन होते हैं येलो कलर के, जो मेंटेन करते हैं, प्लासर इंडिया लिखा होता है उस पर।
ओके। हाँ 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 हाँ।
करजन में वो लैंड मैंने उनको दी, वो लीड उन्होंने मेरे को दी थी। उन्होंने मेरे को ऑथोराइज पर्सन से मिलवा दिया था कि ये मिले। अच्छा, वो भी उनके इतने क्लोज थे, मैं भी इनका इनके क्लोज था, रिलेशन मेंटेन करके रखे थे कि निगोशिएशन करने के लिए वो खुद बैठे थे डील में, रेट उन्होंने फाइनल किया था, जबकि उनका कोई लेना देना नहीं था, न मुझसे उन्होंने कुछ लिया न सामने वाले से किया।
ओके।
As a genuine person relation उन्होंने सिर्फ बीच में बैठ के एक अमाउंट फाइनल किया कि ये रेट पे डील।
वो एक डील मैंने उनके थ्रू की थी और आज की तारीख में वो मुझे इंडस्ट्री का और काम दे रहे हैं।
वो कितनी बड़ी लैंड थी ऐसी कुछ?
ट्वेंटी सेवन एकर्स करजन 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 Vadodara से पैंतीस चालीस किलोमीटर पहले आता है।
क्या बात है! कर्जत में? करजन? अच्छा। ओके, तो वहाँ पे उनको इंडस्ट्री फॉर्म करनी थी।
वहाँ उन्होंने इंडस्ट्री, वो इंडस्ट्रियल लैंड थी, बस उसमें एक वो था कि उनको रेलवे ट्रैक चाहिए था, रे, रेलवे ट्रैक परमिशन चाहिए थी, तो वो लैंड में रेलवे ट्रैक की परमिशन थी,
ओके। ओके, नज़दीक। ओके।
तो मेरा तुरंत क्लिक हो गया। तो वो एक मैंने की थी। उसके बाद अभी एक दो डील्स हैं जो मैं उनके अपना क्या कहते हैं आप, उनके नक्शे कदम पे मैं कर रहा हूँ, वो भी बड़ी डील्स हैं। वो मुझे हेल्प करते हैं कि Rajesh ये एक्स वाई जेड है, मीट it.
यानी कोई ना कोई तो एक जानकार आदमी को आपको कनेक्ट करके रखना बहुत ज़रूरी है।
रिलेशन मेंटेन करना ज़रूरी है और फेथ जो मैंने उनके साथ किया है और कभी गलत नहीं किया है, तो वो मुझे आज भले मैंने उनसे 2012 से कनेक्ट था, अभी जाके मुझे उसका मतलब फल मिल रहा है, फल मिल रहा है, बट रिलेशन मैंने मेंटेन किए,
फल मिल रहा है। यानी आज पेड़ लगाएँगे तो फल कब मिलेंगे पता नहीं, पर वो वो पेड़ को आपको उतने अच्छे से संभालना है।
पता नहीं मिलेगा। मैं वो हंड्रेड लोग सबको मालूम है, मेरे मेरे काफ़ी जो रियल्टर्स हैं बड़ौदा के, उनको मालूम है कि ये काम कहाँ से लाता है। वो काफ़ी लोग उसके पीछे पड़े हैं, पर वो उनको हाथ नहीं रखने देता है, वो उनको अवॉइड करता है।
<laughs> क्या बात है!
और मेरे बारे में कभी पूछना तो बोले मैंने कुछ Rajesh को बताया ही नहीं कुछ एक्स वाई जेड, सीधा मना कर देता है, तो वो आपके पूछते ही नहीं है। But he is god father for me, industrials के काम में वो मेरा गॉड फादर है।
क्या बात है! सही है।
वो रिलेशन मेंटेन किया है बस, और कुछ नहीं। और वो भी एक पेपर एड के थ्रू मिले थे,
तो क्या जाने कौन कहाँ से मिल जाए, सही है। <laughs>
मतलब। और मुझे कभी सपने में नहीं सोचा था कि मुझे ये कंपनीज की डील मिलेगी और मैं इतनी बड़ी कॉर्पोरेट कंपनीज की डील करूँगा।
Rajesh जी, दो लोकेशन में जब आप काम कर रहे हैं तो एक रिलेशन कैसे बिल्ड करते हैं यहाँ के लोगों के साथ, वहाँ के लोगों के साथ? आज बहुत सारे लोगों को एक्सपेक्टेशन रहता है जब आप पूना जा रहे हैं, ठीक है, या फिर आज वो जो एक है कि दो लोकेशन में काम करते वक्त कुछ अलग फील होता है रिलेशन मेंटेन करने में, या फिर इजी जाता है रिलेशन मेंटेन करने में लोगों के साथ में?
सर ऐसे देखा जाए तो बहुत इजी है, बट वो आपको पता होना चाहिए कैसे करना है। जैसे पूना का एक प्लस पॉइंट बताता हूँ, यहाँ पे एक कैंप में बेकरी है, कयानी बेकरी, जिसके कुकीज़ बहुत फेमस है, शू बेरीज ऑल ओवर इंडिया।
यस। हाँ।
तो जैसे ही मतलब मेरे दोस्तों को भाई पूना शिफ्ट हो गया है तो Rajesh कुकीज़ लेके अच्छा, जिसको नहीं भी पता है तो मैं उनको सामने से देके आता हूँ उसके केक्स कुकीज़। जैसे लक्ष्मी नारायण का चिवड़ा आता है, कल्याण की भेल आती है, जो मैंने यहाँ पे आइटम्स खाई हैं, तो मैं जाता हूँ तो दोस्तों के लिए जो अच्छे क्लाइंट्स हैं उनको रेगुलर दे के आता हूँ, खिलाता हूँ।
हाँ, हाँ।
तो उसकी वजह से रिलेशन मेंटेन होता है। अब यहाँ पर अगर किसी को Gujarat से कुछ मंगवाना है, जैसे वहाँ पे फरसान बहुत अच्छा मिलता है, तो कभी कोई बोलता है Rajesh भाई मेरे लिए लेके आना, तो उनके लिए रहता हूँ, तो वो ऑटोमेटिकली रिलेशन बिल्ड होता ही है।
ओके। सही बात है।
ये मैं करता हूँ।
<laughs> नए लोग नए लोकेशन में आने के बाद में ये एक्चुअली प्लस पॉइंट है। मेरी एक अगला सवाल थोड़ा सा अलग है, आप पूना आए कैसे और क्यों आना पड़ा पूना में आपको, या पूना में आप नहीं क्या आने के बाद में बिजनेस कैसा आपने सोचा कि भाई यहाँ पे बिजनेस करते, तो वो क्या था पूना में आने के पहले?
सर पूना आने के पहले मेरे दो एस्ट्रोलॉजर्स थे, मैंने उनके साथ बैठ के डिस्कस किया कि मैं जाऊँ नहीं जाऊँ, लोकेशन बदलना मतलब इतना इजी नहीं है।
ओके।
दोनों ने मेरे को ग्रीन सिग्नल दिया कि तेरे लिए बहुत अच्छा है, और according to my birth chart उसमें लिखा था कि धरती परिवर्तन, मतलब बोल रहे थे, मतलब पर, पर, लोकेशन परिवर्तन है।
अलग लोकेशन में जाएंगे आप। ओके।
तो वो भी उनका भी डिसीजन लेने के बाद करीबन मैंने छः महीने सोचा कि मैं जाऊं नहीं जाऊं। छः महीना मुझे लगा पूरा अपने आप को वो करने में कि मैं शिफ्ट ओवर। उसके बाद डिसीजन लिया कि एक बार जाना है क्योंकि यहाँ पे अपॉर्चुनिटी बड़ी थी, तो उसके हिसाब से मैंने थोड़ी हिम्मत की और यहाँ पे आके रिलेशन बनाए, वो धीरे धीरे अभी प्लस हो रहे हैं। मतलब
प्रॉप में आप आए, प्रॉप के बारे में आपको क्या लगता है? यानी आज प्रोफेशनल रियल्टर पूना में बहुत सालों से एस्टेब्लिश हुआ है, आप अभी हमारे नए मेंबर है, प्रॉप में आने के पीछे आपको क्या रीजन था?
सब प्रॉप में आने से मैं बहुत खुश हूँ और प्रॉप के मेंबर्स भी जो हैं बहुत अच्छे हैं, जैसे दर्शन सर, किशन सर, आप हैं, मैडम मैडम है जो सेक्रेटरी हैं, कीर्ति मैडम।
कीर्ति मैडम,
मैंने फर्स्ट टाइम उनको ही अप्रोच किया था तो उन्होंने मुझे आपके यहाँ भेजा था, आपने मुझे ओके किया तब जाके मैं प्रॉप में आया, आप ओके नहीं करते तो मैं नहीं आता। तो ये सर मतलब बिज़नेस करने के लिए मैं प्रॉप में आया क्योंकि Gujarat में मैं Vadodara रियल्टर्स में मेंबर हूँ। प्रॉप में मैं मेंबर बनना चाहता था तो मुझे कोई रास्ता नहीं मिल रहा था, तो जब रास्ता मिला तो मैं मना और मैं उससे खुश हूँ। अब मेरी चार लोगों से पहचान बढ़ी है तो मेरा काम भी बढ़ेगा। कभी किसी को कुछ चाहिए या मुझे कुछ चाहिए तो गिव एंड टेक है। तो वो एक प्रॉप में मैंने देखा है। और प्रॉप में एक क्या है कि मैंने देखा जैसे अभी किशन सर और दर्शन सर मेरे एरिया में आए थे तो मैंने उनको घर पे इनवाइट किया था चाय के लिए, सर दो मिनट, तो बेचारे तो बेचारे इजीली आए थे, मतलब ऐसा कोई वो नहीं कि भाई नहीं I am a president या I am a chairman, मैं ऐसे नहीं जा सकता। आए, अच्छी तरह बात की, मतलब मेरी वाइफ को मिले तो अच्छा लगा, मतलब ग्राउंड टू अर्थ है, मतलब तो काम करने में मज़ा आता है उसमें।
ग्राउंड टू अर्थ है।
ऐसे लोगों के साथ क्या ग्राउंड टू अर्थ काम करने में बहुत मज़ा आता है। तो वो एक देखा मैंने प्रॉप में।
सही है। और और पूना में ठीक है बिजनेस के हिसाब से और भी कुछ है कि जिसकी वजह से पूना में आना हुआ आपका? और और दूसरी बात यानी आप ये बैलेंस कैसा करते हैं पूना बाद में फिर Vadodara और ये बैलेंस करते वक्त क्या क्या चीज़ें फेस करना पड़ती है या क्या क्या फ़ायदे भी होते हैं?
फेस तो सर क्या ट्रैवलिंग का है और कुछ नहीं है मतलब भाई क्लाइंट का फ़ोन आता है तो कभी रात को यहाँ से बारह बजे निकल के पहुँचना पड़ता है, यहाँ गाड़ी लेके निकलो तो पॉसिबल नहीं होता है तो यहाँ से टैक्सी पकड़ के बॉम्बे बॉम्बे से सुबह ट्रेन पकड़ के बारह बजे उधर। या फिर अगर पहले से ही प्लानिंग है तो यहाँ से सुबह को बाय रोड जाके शाम तक पहुँच जाओ। और पूना एक्चुअली मुझे लेके आई मेरी डॉटर।
ओके।
पूना मेरी डॉटर को एमआईटी में एडमिशन मिल गया था मेरिट लिस्ट में।
अच्छा।
उसको मतलब बड़ौदा से बाहर निकलना था तो बोले मुझे पूना जाना है। तो पूना आई तो 2017 से वो आई थी। तो पहले मैं उसको और मेरा बेटा भी उसके पीछे आया, वो भी एमआईटी में ही मास्टर्स किया उसने। तो उनके पीछे मैं उनको रेगुलर पंद्रह दिन महीने मिलने आता था तो यहाँ पे पूरा देखता था काम काज कैसे है मतलब मेरे कज़िन्स यहाँ रहते हैं तो उनके साथ मैं घूमता था। तो पता चलता था भाई पूना में मतलब स्कोप ज़्यादा है। फिर जाके मैंने डिसीजन लिया कि भाई अब यहाँ शिफ्ट होना है।
ओके।
और मेरी डॉटर तो मुझे यहाँ पे ला के वो खुद तो चली गई आउट ऑफ कंट्री। वो ट्वेंटी टू में वो कनाडा चली गई पढ़ने के लिए।
अच्छा।
और अब वो मुझे नहीं लगता वापस आएगी।
अच्छा सेटल उधर ही हो जाएंगे।
तो वो तो मुझे यहाँ पे लाके खुद चली गई, मुझे यहाँ सेट करके गई। अगर वो नहीं आती तो मैं पूना नहीं आता, कभी पूना के बारे में सोचता भी नहीं।
ओके।
बट वो आई तो उसके पीछे पीछे मैं आ गया।
सही है। Rajesh जी ऐसे कौन से कौन से ब्रांड है जिनके साथ में आज तक अपन ने काम किया है? यानी अभी आपके Vadodara में भी है, पूना में भी है, कौन से कौन से ऐसे बड़े ब्रांड है? यानी बहुत सारे हो गए पर उसमें से बड़े ब्रांड कौन से कौन से कि जिसको आप रेगुलरली जिनका काम करते हैं?
सब मेन मैं काम करता हूँ एयरटेल का।
ओके।
मतलब पूना में एक आने का ये भी था कि जो एयरटेल का एक ऑफिसर था जो Gujarat में मेरे साथ काम करता था, वो पूना शिफ्ट हो गया था।
ओके।
तो यहाँ पे आने के बाद उसको मिला था तो बोले तू पूना आ जा, साथ में काम करते हैं, मैं आपको काम देता हूँ।
ओके।
बड़ौदा में मैंने ऑडी के साथ काम किया है, उनको वर्कशॉप दिया है। अभी लेटेस्ट मैंने छः महीने पहले सिट्रॉन को शोरूम दिया है। स्नो पार्क अभी एक बनाया है Vadodara में, जो अभी दिसंबर में ऑपरेट हुआ वो मैंने दिया है।
ओके।
और टाटा के इथियोस वॉच और अपना ये तनेरा करके ब्रांड है, उनके साथ मैंने शोरूम्स दिए हैं। ऐसे मैंने ब्रांड्स को शोरूम दिए हैं, बट ये सब मैं रेफरेंस से, ये सब जो भी काम हुआ है रेफरेंस से, इसमें कोई वो मीडिया वीडिया कोई इन्वॉल्व नहीं है।
ओके।
मतलब मतलब एक जैसे ऑडी है तो ऑडी में एक दोस्त का भाई काम करता था, तो उसने बोला हमको वर्कशॉप चाहिए, तो उसने डायरेक्ट ओनर से मिलवा दिया, मैंने उसकी फुलफिल कर दी डिमांड। तो वही आदमी आज दस साल बाद मेरे पास सिट्रॉन के लिए शोरूम मांगने आया, उसने सिट्रॉन की डीलरशिप ली, तो उसको मैंने सिट्रॉन का शोरूम और वर्कशॉप दिया।
क्या बात है, क्या बात है।
दस साल बाद, दस साल में कुछ नहीं था, आया Rajesh भाई मुझे शोरूम चाहिए, तो उसको सिट्रॉन का शोरूम करके दिया। तो ये सब रिलेशन में है, बाकी कोई वो नहीं है इसमें। और टाटा का भी जो काम किया वो भी रिलेशन में किया। एयरटेल में जब मैं स्टार्टिंग में ज्वाइंट हुआ, ये 2014-15 की बात कर रहा हूँ, 16 में, तो वो भी वहाँ के एक लोकल दोस्त ने जो एयरटेल का स्टोर लेके बैठा था, उसने एयरटेल वालों से मिलवाया कि आप इसके साथ काम करो, ये आपको जहाँ चाहिए स्टोर देगा।
और आज Vadodara में आपने कितने कितने टका एयरटेल का ये दिया है?
बड़ौदा में सिर्फ एक या दो जो कंपनी स्टोर्स हैं, एक या दो छोड़ के बाकी सब मैंने किए, मैंने किए सब, सब ए और सब मैंने दिए।
जितने भी है वो सब आप आपने ही दिए पूरे। क्या बात है।
बड़ौदा दिए, आणंद दिए हैं, यहाँ पे लातूर में दिया है, अपना ये बोईसर में दिया है, यहाँ पे उल्हासनगर में दिया है, यहाँ पर भी दिए हैं, पूना में दिए हैं। एयरटेल के साथ अच्छा काम किया है।
आज आज की ये जर्नी एक्चुअली आपकी सुनने के बाद में नए जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं उनको ये पता चलेगा कि आज के दिन सिर्फ डिजिटल करके फ़ायदा नहीं है। ये जो पहले से जो ओल्ड स्कूल है, जो पहले से जो लोग करते आ रहे हैं वो सब रिलेशन पे काम कर रहे हैं। और रिलेशन ये ऐसी चीज़ है कि जो डिफ्रेंशिएट होती है। ऑब्वियसली आपको कितनी बड़ी लीड आएंगी ये पता नहीं है, पर अगर आप रेगुलर रहे, आप कंसिस्टेंट रहे, आप ट्रांसपेरेंट रहे, तो आपको अपॉर्चुनिटी बहुत है। आज आज Rajesh जी ये पॉडकास्ट में बहुत सारी नई चीज़ें सीखने मिली। Thanks thanks for coming.
Sir मैं thanks आपको बोलूँगा कि आपने मुझे आने का मौका दिया।
<laughs> नहीं नहीं, आज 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 बहुत सारी चीज़ें एक्चुअली है ना हमें जानने मिली है कि एक्चुअली एक माइंडसेट रहता है, एक नैरो माइंडसेट रहता है कि नहीं मैं मेरे एरिया के बाहर नहीं जा सकता, मैं मैं ये नहीं कर सकता, मैं वो नहीं कर सकता।
नहीं मैं नहीं, आप आपकी बात सही है। मैं फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे देखता हूँ, काफ़ी यहाँ पे जो अच्छे अच्छे ये हैं, मतलब सीपीज़ हैं, एड्स देते रहते हैं, मतलब मतलब देते हैं, वो अपनी जगह पे सही है उनका बिजनेस, बट मैं कहीं पे भी नहीं हूँ मीडिया में, उसके बाद भी मैं अच्छा काम करता हूँ। मतलब मैं, मैं
यही तो मैं यही तो मेन चीज़ है कि जो माउथ पब्लिसिटी से जो एक्चुअल real estate यही है, जो पहले के ज़माने में जो चलता था तो यही था कि जो है चैनल पार्टनर है, जो ब्रोकर है, वो उसका जो मेन रोल था यही था कि रिलेशन संभालना। और रिलेशन संभालना आज आपके पास देखने के बाद में समझ में आता कि कैसे रिलेशन संभाल सकते हैं आज के डेट में, तो ये सबसे बड़ी बात है।
और दूसरा एक सर, ये बिजनेस, ये ये लाइन में एक फ़ायदा क्या है कि आप खुद बॉस हो। आज आपको काम करना है आप करो, नहीं करना है नहीं करो, फैमिली को टाइम देना है तो फैमिली को टाइम दो। ये एक दूसरा इसमें प्लस पॉइंट है। तो फैमिली भी क्या है कि अगर आपको काम है तो वो कभी आपको मना नहीं करेगी भाई, क्योंकि फैमिली को टाइम इसमें हमको जितना देना है हम दे रहे हैं।
सही बात है,
तो कभी काम ज़्यादा है तो फैमिली भी नहीं बोलेगी कि नहीं भाई आप हमको टाइम नहीं देते।
तो ये इसमें एक ये भी बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है कि आप दोनों साइड काम कर सकते हो, फैमिली को भी टाइम दे सकते हो और अपना खुद का काम भी कर सकते हो, लाइफ बैलेंस कर सकते हो।
लाइफ बैलेंस कर सकते हैं।
मतलब आप खुद ही बॉस हो, किसी को आपको कुछ पूछना नहीं है।
सही बात है।
अगर मेरे जैसा single person one man army है तो, बाकी अगर ऑफिस लेके बैठा है तो वो सुबह ऑफिस जाएगा, स्टाफ को बोलेगा क्या है, शाम को आएगा।
<laughs>
मेरा ऐसा कुछ नहीं।
पर इसमें इसमें ये ये अपॉर्चुनिटी है, यानी ये इंडस्ट्री में अपॉर्चुनिटी है। आपको जैसा काम करना है आप कर सकते हैं, सिंगल करना है कर सकते हैं, मल्टीपल करना है मल्टीपल कर सकते हैं।
मैं
पर पर आज आपकी जर्नी
हाँ, मैं चाहूँ तो ऑफिस खोल के चार लोगों का स्टाफ डाल के काम बढ़ा सकता हूँ, बट मैं मेरे उसमें खुश हूँ तो फिर मैं बेकार में क्यों करूँ।
सही बात है, सही बात है। वो जो आपने स्टार्टिंग में बताया था कि जो कॉन्टेक्ट है, आपका जो मेन रिलेशन है वो कॉन्टेक्ट है, वो वो लोगों से शेयर करके फायदा भी नहीं है।
हेड कॉन्टेक्ट से मेरा कॉन्टेक्ट से और मैं आपको बताऊँ, मैंने पूना में भी अभी अच्छे कॉन्टेक्ट्स बनाए हैं, बहुत अच्छे, जो अभी मेरे प्लस हो रहे हैं। आज मुझे पूना में चार साल हो गए, जनवरी में मुझे चार साल हो गए। तो जब मैं आया था फर्स्ट में बीटी कवड़े रोड पे रहता था, उसके बाद मैं खराड़ी रहने गया, अभी मैं विमान नगर रहता हूँ। तो वहाँ पर भी रिलेशंस बनाए हैं। दूसरा एक हमारे Gujarat में जो मेन है, जो यहाँ पर शायद इतना नहीं है, मतलब जो Gujarat में क्या एक गिफ्ट्स का एक वो होता है चलन, भाई जो आपके क्लाइंट्स हैं, मतलब जो आपके अच्छे कस्टमर्स हैं, जो हैं कॉर्पोरेट्स हैं, गिफ्ट्स का वहाँ पे बहुत है, यहाँ का इतना नहीं है, मैंने देखा है।
हाँ हाँ। ओके।
तो वो मैंने आके यहाँ पे किया। मैं दिवाली में आया, मैंने गिफ्ट्स एक्स वाई जेड मंगवाई, मैंने सबको जो मेरे खास खास थे, जो जिनके साथ मैं काम करता था, जिनके साथ काम नहीं भी हुआ था, उन सबको इसी बहाने जाके पर्सनली मिला, तो वो भी खुश हुए कि भाई बंदा अच्छा है, रिलेशन मेंटेन कर रहा है।
सही बात है। नहीं, आज आज आप आपकी तरफ से वही सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो चीज़ टेक अवे जो थी आज, और सारे जो real estate के हमारे जो नए लोग हैं या पुराने लोग भी हैं, उनको ये यही सबसे मेन मैसेज है कि रिलेशन संभालो,
सर एक बात सिंपल, पैसा खर्चोगे तो पैसा आपको वो मल्टीप्लाई होके आ, मिलेगा।
ओके मिलेगा मिलेगा,
आपने रिलेशन मेंटेन करने के लिए अगर कहीं कुछ आपने घसा, पैसे खर्चा, तो आपको रिटर्न आने वाला ही है उसका, बट कब आएगा क्या आएगा वो टाइम इंतजार करना पड़ आएगा जरूर।
इंतजार करना पड़ेगा। <laughs> जैसा आपने बताया कि 10 साल लगे एक डील क्लोज करने में, वो बंदे से रिलेशन बनाते बनाते, पर जब डील क्लोज हुई तो बहुत बड़ी डील क्लोज हुई।
हाँ, मतलब वो मेरी सबसे बड़ी डील थी, मतलब तब जो मैंने किया था, बट वो रिलेशन में उसके साथ मेंटेन करके बैठा था, जो उसने मुझे काम दिया।
हाँ, क्या बात है। Thanks, thanks Rajesh ji, thanks for coming.
Thank you sir, आपने बुलाया वही बहुत बड़ी बात है।
<laughs> Thanks.
Thank you sir.